Hello everybody, this is Saurabh Pandey. Now we are coming to a very very shocking news in the world. दुनिया का एक बहुत ही शॉकिंग न्यूज आया है अचानक, और वो ये कि टेलीग्राम के CEO, CEO and owner Pavel Durov को अरेस्ट कर लिया गया France में। France में जो इनका अरेस्ट है पूरी दुनिया में एक बहुत ही चर्चा का विषय बना हुआ है। सो, चलिए सबसे पहले हम लोग ये जानते हैं कि पावेल ड्यूरोव है कौन आखिर। तो अभी मैंने आपको बताया Pavel Durov is the owner and CEO of Telegram. Telegram आप सबने यूज किया होगा। टेलीग्राम इंडिया में काफी ज्यादा पॉपुलर है। USA, sorry, Russia, Ukraine and India जैसी कंट्री में टेलीग्राम काफी हद तक पॉपुलर है। As a student, as a tutor हम लोग भी टेलीग्राम को काफी ज्यादा यूज करते हैं। तो टेलीग्राम की कुछ खासियत है, देखिए Telegram, WhatsApp and other social media के चैनल में इसमें कुछ बेहतर आपके पास टेक्नोलॉजी है। क्या टेक्नोलॉजी है, कैसे बेहतर है, देखिए सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि टेलीग्राम की खासियत यह है कि the number of users in a Telegram can be very very large. तो टेलीग्राम बहुत लार्ज नंबर ऑफ यूजर्स को सपोर्ट कर सकता है एक साथ। हालांकि ये जो सपोर्टिंग है व्हाट्सएप एंड अदर चैनल्स में काफी लिमिटेड होता है। तो सबसे बड़ी खासियत तो ये है। दूसरी खासियत जो टेलीग्राम की है वो ये कि टेलीग्राम का एनक्रिप्शन काफी बेहतर है। एनक्रिप्शन आप सभी जानते होंगे, चलिए जो नहीं जानते उनको मैं बता दूं एनक्रिप्शन क्या होता है। एनक्रिप्शन आपका डेटा सिक्योरिटी का एक तरीका होता है। That means जो भी आपका डेटा होगा उस डेटा को एनक्रिप्टेड फॉर्म में, मतलब कोडेड फॉर्म में स्टोर किया जाता है और इसकी की उसी के पास होगी जिसके पास डेटा एक्सेस करने का की होगा। That means जो डेटा एक्सेस कर सकता है, जो यूजर होगा वही उस डेटा को एक्सेस कर सकता है, उसी के पास की होगी। That means कि अगर कोई ऐसा यूजर जिसके पास कोई एक्सेस पॉइंट नहीं है, उसके पास इसका की नहीं होगा, डेटा एक्सेस नहीं कर पाएगा। इसका मतलब ऐसे समझें कि मैंने एक लॉक बना दिया, उस लॉक की कई सारी चाबियां हैं और मैंने A B C D E पांच चाबियों को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। तो पांच चाबियों को जब मैं डिस्ट्रीब्यूट कर देता हूं तो A B C D E यही लोग लॉक को ओपन कर पाएंगे। लेकिन अगर टी इसको ओपन करने की कोशिश करता है, टी ओपन नहीं कर पाएगा। अगर टी चाहता है कि ए बी सी डी इनमें से किसी एक की चाबी का मैं डुप्लीकेट तैयार कर लेता हूं और फिर मैं इसको ओपन करता हूं, तब भी ओपन नहीं कर पाएगा। तो देखिए कितना बढ़िया एनक्रिप्शन मेथड है। तो देयरफॉर टेलीग्राम जो है काफी अच्छे एनक्रिप्शन मेथड के साथ आता है और इसी एनक्रिप्शन मेथड जो है ये टेलीग्राम को काफी अच्छा बनाता है। सो टेलीग्राम काफी पॉपुलर हुआ, खासकर अगर हम रशिया की बात करें, यूक्रेन की बात करें, तो आज के टाइम पे रशिया और यूक्रेन में जो एक रियल वॉर चल रही है उसका एक वर्चुअल फॉर्मेट हमें टेलीग्राम पे भी देखने को मिलता है। इंडिया में तो टेलीग्राम इतना ज़्यादा पॉपुलर है कि इतने सारे जो एजुकेशन चैनल्स हैं, इतने सारे जो एजुकेशन के कंटेंट है वो टेलीग्राम पे ट्रांसफर ये भेजे जा रहे हैं।
लेकिन टेलीग्राम का जहां एक पॉजिटिव पॉइंट है, वहीं टेलीग्राम का एक नेगेटिव पॉइंट भी है। देखिए, जब कोई सिक्योरिटी बहुत हाई होती है तो सिक्योरिटी हाई होने के कारण उसका पॉजिटिव पॉइंट भी होगा, उसका नेगेटिव पॉइंट भी होगा। यही नेगेटिव पॉइंट इनके अरेस्ट का कारण बन गया। तो नेगेटिव पॉइंट क्या है टेलीग्राम का? सबसे पहला नेगेटिव पॉइंट यह है कि इनकी सिक्योरिटी, इनका एन्क्रिप्शन इतना हाई है कि कोई एक एजेंसी जो सिक्योरिटी में डील करती है वो भी इसका डेटा एक्सेस नहीं कर पाएगी। That means कि आप कितने भी हाईफाई एजेंसी हो दुनिया के, लेकिन आप टेलीग्राम से डेटा बिना एक्सेस की के डेटा एक्सेस ही नहीं कर सकते। तो कई सारी जो सिक्योरिटी एजेंसी थी पूरे वर्ल्ड की, ये टेलीग्राम का डेटा चाहते थे और उनको टेलीग्राम का डेटा मिलता नहीं था। किस टाइप का डेटा चाहते थे वो? क्या हमारा पर्सनल डेटा चाहते थे? नो। सो टेलीग्राम पे यह देखा गया कि बहुत सारे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन सक्रिय हैं। यह भी देखा गया कि कई सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन जो चाइल्ड पोर्नोग्राफी में डील करते हैं, ड्रग्स डीलिंग कर रहे हैं, वो भी टेलीग्राम के ऊपर सक्रिय हैं और उनका डेटा एक्सेस नहीं हो पा रहा। यही प्रॉब्लम आती है जहां पे जिसके कारण कि टेलीग्राम के सीईओ एंड ओनर को अरेस्ट कर लिया गया। हालांकि रशिया ने भी टेलीग्राम का डेटा कई बार एक्सेस करने की कोशिश की और रशिया ने यह भी कहा कि टेलीग्राम से मुझे यूक्रेनियन लीडर्स का डेटा चाहिए। सिमिलरली कई सारे यूरोपियन कंट्री ने टेलीग्राम का डेटा एक्सेस करने की कोशिश की। हालांकि this person believes in free speech, freedom of speech and therefore इन्होंने डेटा किसी को नहीं दिया, किसी को एक्सेस भी नहीं दिया। रिसेंटली जब टेलीग्राम के सीईओ को, that means Pavel Durov को जब अरेस्ट किया गया, तो पूरी दुनिया में जो डिबेट स्टार्ट होता है वो ये कि अगर मान लीजिए मेरे प्लेटफॉर्म पे कोई थर्ड पार्टी कुछ मिसचीव कर रहा है, कोई प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, तो क्या उसके लिए मैं रिस्पॉन्सिबल हूं? ये पूरी दुनिया में अभी एक डिबेट स्टार्ट हो चुका है, क्योंकि पावेल ड्यूरोव को इसी कारण से अरेस्ट किया गया है कि आपके टेलीग्राम चैनल पे बहुत सारी इलीगल एक्टिविटी चल रही है और इसी इलीगल एक्टिविटी को आप रोकने में सक्षम नहीं है, तो इसके लिए आप रिस्पॉन्सिबल हैं। ये कुछ ऐसी बात नहीं है कि पाकिस्तान में अगर कोई टेररिस्ट एक्टिविटी चल रही है उसके लिए पाकिस्तान रिस्पॉन्सिबल है, बिल्कुल है। और पाकिस्तान कहता है मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं हूं, इसका मेरा मेरा कोई लेना देना नहीं है। यस, the person और the platform should be made responsible. और इसी रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत इंडिया ने भी डेटा प्रोटेक्शन बिल लॉन्च किया है और इंडिया ने इस डेटा प्रोटेक्शन बिल में यह बताया है कि अगर आपके प्लेटफॉर्म से इस तरह की कोई इलीगल एक्टिविटी होती है, the platform will be liable, platform will be responsible. Why you should not be responsible? Because you are having the data. Then next next बात जो हम डिस्कस करने जा, जा रहे हैं वो ये कि कई लोगों ने, कई जो बहुत बड़े बड़े प्लेटफॉर्म के ओनर्स हैं लाइक इलॉन मस्क है या फिर और भी लाइक मार्क जकरबर्ग ने अभी तक कुछ ऐसा स्टेटमेंट उनका आया नहीं है, बट कई बड़े बड़े प्लेटफॉर्म के जो ओनर्स हैं उन्होंने इस अरेस्ट को क्रिटिसाइज भी किया है।
अब इलॉन मस्क ने तो ओपनली क्रिटिसाइज किया, बट अगर हम दूसरा पहलू देखें तो जिस तरीके से पावेल ड्यूरोव को अरेस्ट किया गया, इसी तरीके से मार्क जकरबर्ग को भी अरेस्ट किया जा सकता है, है ना? सेम चार्जेस तो उनके ऊपर भी लगाए जा सकते हैं। न्यूजीलैंड में नरसंहार हुआ और दो दिन तक न्यूजीलैंड के नरसंहार का वीडियो चलता रहा, लेकिन इसके इस बात पे मार्क जकरबर्ग को अरेस्ट क्यों नहीं किया गया? There are many pornography things that are running openly in like Facebook, then why this person is not arrested, right? Not only Facebook or Telegram we are talking about, but there are many other social media channels that are openly dealing in arms, openly dealing in drugs. There are social media channels that are recruiting child children in terrorist activities. They are not arrested. So sometimes ऐसा भी लगता है कि कहीं ना कहीं इनके अरेस्ट के पीछे कुछ पॉलिटिकल मोटिव भी है, हो भी सकता है, but we are not here to discuss the political motive. But students के माध्यम, स्टूडेंट को मैं ये कहना चाहूंगा कि इनका जो अरेस्ट है, इनका अरेस्ट पूरी दुनिया के लिए इंपॉर्टेंट है, पूरी दुनिया के लिए एक शॉकिंग न्यूज है और आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क्यों आपके लिए इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहीं से आपका डेटा प्रोटेक्शन बिल के ऊपर क्वेश्चन आ जाता है और डेटा प्रोटेक्शन बिल आपको पता होना चाहिए। सो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके सामने डेटा प्रोटेक्शन बिल के बारे में विस्तार से चर्चा करूंगा कि इंडिया का जो डेटा प्रोटेक्शन बिल है किस तरीके से इन एक्टिविटीज को डील करता है। और पहले ही पूरी दुनिया को बता के रखा है हमने कि आपके द्वारा कोई भी ऐसा इलीगल वर्क हमारे आपके प्लेटफॉर्म से नहीं होना चाहिए। Okay, so this is all about the arrest of this person Pavel Durov. So students, in the next video we'll discuss about the data protection bill. Thank you.